As you know that we have started a world history series जिसमें हम लोग reformation movement यानी कि धर्म सुधार आंदोलन को कवर कर रहे हैं। ये उस सीरीज का सातवां लेक्चर है जिसमें हम लोग immediate causes of reformation movement यानी कि धर्म सुधार आंदोलन का जो तत्कालीन कारण था उसको कवर कर रहे हैं। जो कारण का सीरीज चल रहा था उसका पार्ट थ्री है। दो पार्ट हम लोगों ने ऑलरेडी कर रखा है। पहले पार्ट में हम लोगों ने पॉलिटिकल कॉज, इकोनॉमिक कॉज और इम्पैक्ट ऑफ Renaissance को कवर करा था। दूसरे पार्ट में हम लोगों ने split in church and religious cause को कवर करा था। ये तीसरा पार्ट है जिसमें हम लोग इमीडिएट कॉज यानी कि तत्कालीन कारण को देखेंगे, जिसके कारण सॉरी जो धर्म सुधार आंदोलन था उसको एकदम से बढ़ावा मिल गया, एकदम से बूस्टअप हो गया धर्म सुधार आंदोलन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। मेरा नाम है Dhananjay Singh, welcome to arts study made easy. तो धर्म सुधार आंदोलन को जो वास्तविक मजबूती था वो जर्मनी की एक महान सुधारक और पादरी थे जिनका नाम था martin_luther. तो उन्हीं के प्रयासों से जो है इसको मिला था। martin_luther जो थे वो जर्मनी के एक महान विद्वान थे जो पंद्रह सौ ग्यारह ईस्वी में एक ट्रिप पे गए थे रोम के, यानी कि रोम की यात्रा पे वो गए थे। The then Rome was famous as the religious city of Christian, यानी कि क्रिश्चियन धर्म के जो ईसाई धर्म था उस टाइम उसके धार्मिक नगर के रूप में उस टाइम विश्वविख्यात था रोम। आफ्टर रीचिंग रोम, तो जब वो रोम पहुंचे तो वहाँ गए तो वो करप्शन का जब लेवल देखे तो दंग रह गए कि भाई यहाँ पे अलग ही लेवल का करप्शन चल रहा है। वहाँ पे गए तो वो उन्होंने ये देखा कि यहाँ पे तो खुद जो पोप है वो प्रोपेगेंडा कर रहा है, वो लोगों के अंदर जा करके प्रचार कर रहा है, लोगों को ये मतलब कन्विंस कर रहा है इमेंसिपेशन लेटर को लेकर के, यानी कि पाप वाला जो मुक्ति पत्र जो बेचा जा रहा था उसको लेकर के पोप खुद ही कन्विंस कर रहा है, खुद ही प्रोपेगेंडा चला रहा है। तो जब ये पहुँचे वहाँ martin_luther, तो उन्होंने इसको नोटिस किया कि ये इमेंसी में सॉरी इमेंसिपेशन लेटर जो है ये पोप खुद से प्रोपेगेंडा कर कर के बेच रहा है, लोगों को बोल रहा है कि आपके जो भी पाप है उससे आपको मुक्ति मिल जाएगी, आपको जो हेवन है स्वर्ग है वो नसीब होगा। The Pope's alleged corruption hurt it, तो पोप का ये जो भ्रष्टाचार वहाँ पे चल रहा था उसने इनको अंदर से पूरा झकझोर के रख दिया, पूरा आहट कर दिया इनको। ये martin_luther है। He became a staunch opponent of the Pope over the sale of emancipation letter. तो जो पाप मुक्ति पत्र पोप बेच रहा था उसको लेकर के ये अब उसके कट्टर दुश्मन बन गए, पोप के जो है कट्टर दुश्मन बन गए, कट्टर अपोनेंट, विरोधी, मतलब विरोधी ज़्यादा बेटर रहेगा, दुश्मन वो लड़ाई वाला दुश्मन नहीं, ये विरोधी बन गए, यानी कि उसके नियम, उसके कानून, उसके जो विचारधारा, इन सब का ये विरोध करना स्टार्ट कर दिया। इसका रिजल्ट ये हुआ कि इन्होंने एक पचानवे थीसिस लिखा, पचानवे स्टेटमेंट लिखा और उसको ले जा करके विटेनबर्ग के चर्च पे चिपका दिया, ले जा करके वहाँ पे लगा दिया। पिछले लेक्चर में भी हम लोगों ने थोड़ा बहुत इसके बारे में डिस्कस किया था।
Through this sorry through this thesis he challenge the justification of the emancipation letter. तो इन्होंने जो थीसिस लगाया था उसके द्वारा उसने मुक्ति पत्र के जो औचित्य थे उसके चुनौती दिया उन्होंने। Also through his writings attack the immorality of the church. Church में जितने भी भ्रष्टाचार चल रहे थे, जितने भी अनैतिक कार्य हो रहे थे, उन सब के ऊपर इन्होंने अपने लेखनों के माध्यम से, यानी कि इन्होंने बहुत सारा राइटिंग किया, कुछ न्यूज़पेपर के लिए आर्टिकल लिखे होंगे या कुछ एसेज वगैरह लिखे, उन सब में जो है जो अनैतिक सिस्टम वहाँ पे चल रहा था, जो इमोरल जो मतलब बिहेवियर था या जो भी रूल्स रेगुलेशंस थे, तो इन सब पे उन्होंने क्या किया, प्रहार किया वहाँ जाने के बाद। Luther's ideas has a profound impact on the then Germany. हालांकि ये सब काम इनको आइडिया तो आया कब, जब ये रोम में गए, लेकिन जब ये विटेनबर्ग के चर्च पे लगाए तो उसका प्रोफाउंड इम्पैक्ट देखा गया था जर्मनी में। ऐसा क्यों हुआ? तो जब ये थीसिस लगाए तो जो भी लोग आते थे उसको पढ़ते थे। अब चर्च की बुराई जो है उसमें साफ साफ लिखा होता था, चर्च चर्च का जो भी रूल रेगुलेशन, जो नियम कानून जो गलत था, चर्च जो लोगों को मूर्ख बनाता था, बेवकूफ़ बना करके पैसा लूटता था। तो ये थीसिस जो है स्टेटमेंट लिखे थे उसमें सबको इन्होंने डिस्कस करा था। अब लोग देखने लगे तो ये बात लोगों में फैलने लगी, ये जर्मनी की बात है, तो लोगों में फैलने लगी तो न्यूज़पेपर वगैरह में भी आने लगा, तो ये और ज़्यादा फैलने लगा। एक बार जो बातें न्यूज़पेपर में आ जाती है तो वो तो घर घर फैलने लगता है ना, तो न्यूज़पेपर आर्टिकल्स वगैरह में आने लगा तो फैलने लगा ये सारी बात। उसके बाद जो है इन्होंने ये भी क्लियर क्लैरिफाई कर दिया कि इनका जो स्ट्रगल है वो सिर्फ और सिर्फ evils of the Catholic church से है, कैथलिक चर्च से नहीं है। कैथलिक चर्च से इनको कोई प्रॉब्लम नहीं था। कैथलिक चर्च में जो व्याप्त बुराइयां थी, जो बुराइयां उसके अंदर घुस गई थी, उससे इनको प्रॉब्लम था। Which are not compatible with the scriptures, यानी कि वैसी नीतियाँ, वैसी जो कुरीतियाँ कहिए, कुरीतियाँ ज़्यादा बेटर है, जो स्क्रिप्चर्स के अकॉर्डिंग नहीं था, यानी कि जो धर्म ग्रंथ जो था, यानी कि स्पेशली बाइबल जो था, बाइबल के अकॉर्डिंग नहीं था, वैसा नियम बाइबल में कहीं लिखा ही नहीं था पाप विमोचन पत्र के बारे में। तो ये जो पोप चला रहे थे, जो चर्च चला रहा था इसको, तो इसको इन्होंने क्या बोला कि ये तो बाइबल में है ही नहीं, तो आप बता क्यों रहे हैं? तो उस टाइम होता ये था कि लोग तो पढ़े लिखे होते नहीं थे, लोग को पता ही नहीं था कि बाइबल में क्या लिखा हुआ है, क्योंकि उस टाइम जो भाषा था वो दूसरा भाषा था, लोगों को दूसरे भाषा का ज्ञान था, बाइबल दूसरे भाषा में लिखा जाता था, उस टाइम प्रिंटिंग प्रेस नहीं था। ये सब चीज़ें पुनर्जागरण के काल में धीरे धीरे विकसित हुई थी, लेकिन अभी भी लोगों तक इतना जल्दी नहीं पहुंचा था। वो लोगों तक पहुंचने में इसको समय लगता ना। कोई भी चीज़ एक हिस्ट्री में क्या होता है, एक ट्रांजिशन फेज चलता है, मतलब सौ दो सौ सालों का एक फेज चलता है जिसमें बदलाव आता है। एकाएक कोई घटना होता भी है तो इमीडिएट कॉज हम लोग पढ़ रहे हैं, लेकिन ये भी कम से कम कुछ साल लगे होंगे इसको। इतना इमीडिएट जितना लग रहा है आपको कि ये तो इमीडिएट कॉज है साहब, martin_luther ने नाइन्टी फाइव थीसिस ले जा करके विटनबर्ग के चर्च पे लगाया और प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन हो गया, ऐसा नहीं था। उसमें भी समय लगता है, उस एक मतलब फेज की तरह होता है, धीरे धीरे बात फैलता है, धीरे धीरे लोग इकट्ठे होते हैं, लोग इन बातों को समझते हैं। तो इन्होंने लोगों को कन्विंस किया कि ये सब जो बातें हैं वो स्क्रिप्चर्स में नहीं है, यानी कि जो धर्म ग्रंथ है, जो बाइबल है, उसमें नहीं दिया हुआ है। लोग भी अब इस बात को समझने लगे और इससे क्या हुआ, एक सिस्टमेटिक बिगिनिंग हुआ, यानी कि एक तरीके से जो है ना प्रोटेस्टेंट या जो सुधारवादी आंदोलन जिसको बोलते हैं उसका एक व्यवस्थित शुरुआत हुआ और आगे चल करके सारे सिस्टम को इन्होंने बदल दिया। इन्होंने अपने दम पे नहीं, और भी लोग शामिल हुए। तो धर्म सुधार आंदोलन में और भी जो अग्रदूत थे उनके बारे में हम लोग बेसिक ज्ञान सीरीज लाएंगे, जिसमें छोटा छोटा पोर्शन करके उनके बारे में हम लोग देखेंगे। जैसे जॉन वाइक्लिफ थे, जॉन हस थे, इरास्मस थे, तो इन सब के बारे में हम लोग आगे के लेक्चर में डिस्कस करेंगे। सारे छोटे छोटे लेक्चर्स हैं, आप सबको देख सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं होगा आपको। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much for watching, stay tuned with us.